Welcome to the Prayagraj institute Madhya Pradesh special. Madhya Pradesh special के करंट अफेयर में हम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि देश की पहली ई कचरा क्लिनिक कहाँ खोली गई है? तो आपसे पूछा जा रहा है कि ई कचरा क्लिनिक कहाँ खोली गई है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भोपाल, जो मध्य प्रदेश की राजधानी है। तो देश का पहला ई कचरा क्लिनिक भोपाल में खोली गई है। दूसरा क्वेश्चन, भोपाल में लाडली लक्ष्मी उत्सव का आयोजन कब किया गया? फिर से ध्यान से देखिए इस प्रश्न को। भोपाल में लाडली लक्ष्मी उत्सव का आयोजन कब किया गया? ये एमपी पीएससी स्टेट फॉरेस्ट 2020 का जो मेंस का एग्जाम था उसमें यह प्रश्न पूछा गया था। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये 8 मई 2022 की बात है। तो भोपाल में लाडली लक्ष्मी उत्सव का आयोजन 8 मई 2022 को किया गया था। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। 2020 में योजना आयोग का नाम बदलकर क्या किया गया है? ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताना है मध्य प्रदेश का जो योजना आयोग है 2020 में उसका नाम जो है चेंज हो गया है। तो जो नवीनतम नाम रखा गया है वो नाम क्या है? तो नाम है मध्य प्रदेश राज्य नीति एवं योजना आयोग। ये मध्य प्रदेश योजना आयोग का नया नाम है। क्या? फिर से देखिए, मध्य प्रदेश राज्य नीति एवं योजना आयोग, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। ठीक है, अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो मध्य प्रदेश राज्य नीति एवं योजना आयोग है इसके अध्यक्ष कौन होंगे? जी हाँ, इसके अध्यक्ष होंगे मुख्यमंत्री। ठीक है, जो यहाँ के मुख्यमंत्री होंगे हैं वो इसके अध्यक्ष होंगे। तो मध्य प्रदेश राजनीति एवं योजना आयोग के वर्तमान अध्यक्ष की अगर बात की जाए तो कौन होंगे? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान। अगला प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा विष्णु कुमार समाज सेवा पुरस्कार में कितनी राशि देने की घोषणा की गई है? तो यह राशि है एक लाख रुपए की। ठीक है, तो ध्यान दीजिए, ये जो नवीनतम पुरस्कार है विष्णु कुमार समाज सेवा पुरस्कार, पुरुष वर्ग में जो है वो एक लाख रुपए, ठीक, महिला वर्ग में अगर विजय राजे सिंधिया पुरस्कार की बात की जाए, ये भी जो है समाज सेवा से संबंधित पुरस्कार है, तो विजय राजे सिंधिया पुरस्कार महिला वर्ग में वो भी एक लाख रुपए का पुरस्कार है। रानी अवंतीबाई, रानी अवंतीबाई वीरता पुरस्कार महिला वर्ग में एक लाख रुपए का है। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। मध्य प्रदेश के किस शहर में पहला जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल पार्क बनाना तय है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर है जबलपुर। जबलपुर में ये पहला भारत का या ये कहा जाए देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनाया जाएगा। तो अगर जगह की बात किया जाए कि जबलपुर में वो कौन सा जगह है या क्षेत्र है जहां पे जियोलॉजिकल पार्क बनाए जाने की बात की जा रही है, तो ये है जबलपुर के लम्हेटा घाट क्षेत्र में। तो 35 करोड़ के लागत से देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनाया जाएगा।
दूसरा प्रश्न, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन बोधि का संबंध किससे? ये टर्म याद रखना है आप लोगों को, मिशन बोधि का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है शिक्षा एवं स्वास्थ्य से, ऑप्शन नंबर सी। थोड़ा सा जानते हैं मिशन बोधि के बारे में। तो 21वीं सदी के अनुरूप smart classroom, CM rise school की स्थापना, शिक्षकों की भर्ती का प्रावधान ये मिशन बोधि में है। इसके साथ छात्रावास का निर्माण, उच्च शिक्षा एवं स्पोर्ट्स के लिए प्रोत्साहन, पोषण वाटिकाओं से कुपोषण दूर करने के प्रयास इसके तहत किए जाएँगे। तो यहाँ पे शिक्षा एवं स्वास्थ्य दोनों की बात की जाएगी, जिसका जिक्र किया गया था आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश का जो बजट था 2021 में। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कुछ इसी तरीके से संबंधित है। आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश 2021, मतलब मध्य प्रदेश का जो 2021 का बजट था उसमें मिशन दक्ष का संबंध किससे? आपसे पूछा जा रहा है कि मिशन दक्ष का संबंध किससे? तो ये याद रखिए ये संबंधित है रोजगार से, एम्प्लॉयमेंट से। तो मिशन दक्ष के तहत वोकल फॉर लोकल का आह्वान, mega ITI global skill park से कौशल विकास एवं रोजगार पर ध्यान केंद्रित करना है। तो इससे क्या जनरेट करना है? एम्प्लॉयमेंट। अब फिर उसी तरीके से सिमिलर जो है प्रश्न है कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन नगरोदय, ठीक है, नगर उदय, ठीक, तो मिशन नगरोदय का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है स्मार्ट सिटी से, नाम से ही प्रतीत होता है क्या बोला जा रहा है, नगर उदय। तो इसमें जो बात की जाएगी स्मार्ट सिटी के बारे में बात की जाएगी, तो बेहतर नागरिक सुविधाओं को प्रदान करने हेतु प्रदेश के शहरों को स्मार्ट सिटी बनाने का लक्ष्य है। अगला प्रश्न, अच्छा अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है, तो जी हाँ, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है कृषि प्रधान, सॉरी कृषि प्रधान। और अगर आपसे पूछा जाए कि आ, पीछे आते हैं बैक, अगर आपसे पूछा जाए कि आ, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, तो भारत की अर्थव्यवस्था भी जो है वो कृषि प्रधान ही है, ठीक है। और कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था से मतलब ये है कि कृषि जो प्राइमरी सेक्टर है, कृषि एग्रीकल्चर, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं, लगे रहते हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है? कृषि प्रधान। आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में भौतिक अधोसंरचना, ठीक है, भौतिक अधोसंरचना के अंतर्गत मिशन शामिल नहीं है। तो आपको बताना है फिजिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंतर्गत क्या नहीं है। यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या नहीं है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, मिशन निर्माण, मिशन ग्रामोदय, मिशन नगरोदय और मिशन जनगण। जी हाँ, इसका सही उत्तर है मिशन जनगण। मिशन जनगण जो है वो भौतिक अधोसंरचना या ये कहा जाए इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत नहीं है, जो कि 2021 के मध्य प्रदेश बजट में किया गया था। तो मिशन जनगण का के बारे में हम लोग बात करते हैं, इसका लक्ष्य क्या है। देखिए, सहजता से आमजन को नागरिक सेवा में प्रदर्शित पारदर्शिता एवं संवेदनशीलता के साथ साथ समय में उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है। मिशन जनगण के लक्ष्य हैं। एकत्व कार्यक्रम के तहत एकल नागरिक डेटाबेस तैयार करना, यह है मिशन जनगण का लक्ष्य। परिचय कार्यक्रम के माध्यम से एक ही पोर्टल पर सभी प्रकार के नागरिक सेवाएँ उपलब्ध करवाना, यह है आ, मिशन जनगण का लक्ष्य। और महिला सशक्तिकरण एवं सम्मान एवं मुस्कान अभियान को जारी रखना। इसके साथ में कानून एवं न्याय व्यवस्था, भूलेख तथा खाद्य सुरक्षा हेतु उत्कृष्ट प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करना भी मिशन जनगण का लक्ष्य है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक। प्रश्न ये है कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021, ध्यान दीजिए, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन अर्थ का उद्देश्य क्या है? क्या मिशन अर्थ का उद्देश्य क्या है? तो मिशन अर्थ का उद्देश्य किसानों को उचित मूल्य दिलाना, ये भी है। उद्योगों में निवेश बढ़ाना, ये भी लक्ष्य है मिशन अर्थ का। और गौ वंश संवर्धन करना भी मिशन अर्थ का लक्ष्य है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी। तो मिशन अर्थ के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं हम लोग। देखिए, मुख्यमंत्री फसल उपार्जन योजना के अंतर्गत कृषि उत्पादकता तथा किसानों को उचित मूल्य दिलाने हेतु ध्यान केंद्रित करना है, उद्योगों में निवेश को बढ़ावा देना है, start your business in thirty days पर विशेष ध्यान देना है। फिर से सुनिए इस बात को, start your business in thirty days पर विशेष ध्यान देना है और एक जिला एक उत्पाद और गौ वंश संवर्धन करना है। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट पे भी इसमें बात की गई है मिशन अर्थ के तहत। तो खास तौर से जो एमपीपीएससी के जो एग्जाम होने जाएँगे इसमें इस तरह के जो कीवर्ड्स पूछे जाएँगे, मिशन अर्थ, मिशन नगरोदय किस का क्या उद्देश्य है, तो इसको जरूर याद रखिए। अगला प्रश्न, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन निरामय, आपसे पूछा जा रहा है कि मिशन निरामय का उद्देश्य क्या है। जी हाँ, इसका उद्देश्य है स्वास्थ्य सेवा एवं प्रबंधन, इसके साथ में टेलीमेडिसिन को बढ़ावा देना, मेडिकल कॉलेज में सीटों को बढ़ाना। तो ये तीनों ऑप्शन है। तो इस हिसाब से इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो फिर से देख लीजिए, मिशन निरामय में क्या क्या होगा। स्वास्थ्य सेवा एवं प्रबंधन, उनका मैनेजमेंट करना, टेलीमेडिसिन को बढ़ावा देना, मेडिकल कॉलेज में सीटों को बढ़ाना मिशन निरामय का उद्देश्य है, जिसकी बात की गई थी मध्य प्रदेश के बजट 2021 में।
अगला प्रश्न, अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए देश का पहला ड्रोन स्कूल मध्य प्रदेश के किस स्थान पर खुलेगा? फिर से देखिए, यहाँ पे देश का पहला ड्रोन स्कूल की बात की जा रही है, तो ये खुलेगा मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में। तो देखिए, मध्य प्रदेश का पहला ड्रोन स्कूल ग्वालियर शहर में प्रस्तावित है और मध्य प्रदेश में कुल पाँच ड्रोन स्कूल खोले जाएँगे, जो कि एक ग्वालियर में होगा, जो कि पहला होगा। इसके बाद इंदौर, भोपाल, जबलपुर और सतना में भी प्रस्तावित है। अब इसी प्रश्न के क्रम में हम नेक्स्ट प्रश्न की बात करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने है कि आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन निर्माण का अंतर्गत शामिल क्या है? ठीक, ये क्या है? मिशन निर्माण। तो इस तरह के जो कीवर्ड्स हैं उसकी लिस्ट बना लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो मिशन निर्माण के अंतर्गत क्या है? ऑप्शन है सड़क निर्माण, सिंचाई परियोजनाएँ, ग्रामीण घरों में नल जल की सुविधा। तो जी हाँ, मिशन निर्माण के तहत ये तीनों चीजें हैं, सड़क निर्माण भी है, सिंचाई परियोजनाएँ भी हैं, ग्रामीण घरों में नल जल की सुविधा भी मुहैया कराना मिशन निर्माण के अंतर्गत है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। आगे, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2021 में मिशन ग्रामोदय का उद्देश्य आपको बताना है। तो मिशन ग्रामोदय का उद्देश्य क्या है? देखिए ऑप्शन, स्वयं सहायता समूह को बढ़ावा देना, स्वच्छ भारत को प्रोत्साहन देना, और ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों। तो इसका जो सही उत्तर है उपरोक्त दोनों, मतलब आ, मिशन ग्रामोदय के तहत स्वयं सहायता जो समूह है उनको बढ़ावा देना भी है, ठीक, इसके साथ में स्वच्छ भारत को प्रोत्साहन देना भी मिशन ग्रामोदय का उद्देश्य है। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न ये है कि 2020, 2020 को औद्योगिक नीति एवं संवर्धन विभाग द्वारा जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ठीक है, जो द्वारा जारी ease of doing business report के अनुसार मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान था? अच्छा, यहाँ पे एक चीज मैं आपको बता दूँ, जो औद्योगिक नीति एवं संवर्धन विभाग है वो आता है वाणिज्य मंत्रालय के अंतर्गत, कॉमर्स एंड ट्रेड मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो ये जो है ease of doing business India के प्रदेशों के बेस पे ये तैयार करती है। और वर्ल्ड लेवल पे अगर आप पूछा जाए कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कौन तैयार करता है ग्लोबल लेवल पे, तो ये है वर्ल्ड बैंक, ठीक। तो ग्लोबल लेवल पे वर्ल्ड बैंक तैयार करता है। तो ये 2020 के बारे में पूछा जा रहा है कि 2020 में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान था? जी हाँ, इसका जो सही उत्तर है ये है ऑप्शन नंबर सी, चौथा स्थान था, फोर्थ नंबर, ठीक है।
तो फोर्थ नंबर जो है इसका सही उत्तर है, ठीक, चौथा स्थान था। और अगर आपसे पूछा जाए कि उस साल जो है देश में पहला स्थान किसका था, तो आंध्र प्रदेश का प्रथम स्थान था 2020 के रिपोर्ट के अनुसार। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। मध्य प्रदेश बजट 2023 किसने प्रस्तुत किया? देखिए, स्टेट का जो बजट होता है, जो स्टेट के जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वो प्रस्तुत करते हैं, और जो यूनियन बजट होता है, जो आम बजट होता है, उसको पेश करते हैं सेंट्रल के जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वो। तो अगर भारत या यूनियन का बजट की बात की जाए कि उसको किसने प्रस्तुत किया, वो थी निर्मला सीतारमण। और मध्य प्रदेश बजट 2023 की अगर बात की जाए तो इसको प्रस्तुत करने वाले थे यहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर जगदीश देवड़ा। कौन? जगदीश देवड़ा। तो इसका सही उत्तर है जगदीश देवड़ा। जगदीश देवड़ा जी के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। इनका जन्म नीमच, नीमच जिले में हुआ था, ठीक है। और इस समय ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं, ठीक है। और इन्होंने बजट कब प्रस्तुत किया था? जी हाँ, 2023 का जो बजट आया था वो 2 मार्च को आया था। कब आया था? 2 मार्च 2023, ये याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। मुंझरी वृहत, ध्यान दीजिए, मुंझरी, मुंझरी नहीं, मुंझरी वृहत सिंचाई परियोजना मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रारंभ की जाएगी? मुरैना, श्योपुर, राजगढ़, सिवनी। जी हाँ, इसका सही उत्तर है श्योपुर, ऑप्शन नंबर बी। तो जो मुंझरी बृहद सिंचाई परियोजना है मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में प्रारंभ की जाएगी और यह परियोजना जो है वो 414 करोड़ की लागत की परियोजना है। कितना? 414 करोड़। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में किस स्थान पर पुलिसकर्मियों की सुविधा के लिए पुलिस चिकित्सालय खोलने का निर्णय लिया गया है? यहाँ पे पुलिस चिकित्सालय की बात की जा रही है, कहाँ पे खोला जाएगा? तो ये खोला जाएगा मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। अगला प्रश्न, एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत अनूपपुर जिले में चयन किया गया है। तो अनूपपुर जिले में क्या चयन किया गया है? जी हाँ, इसका सही उत्तर है कोटो कुटकी, ऑप्शन नंबर ए। तो कुछ जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट हैं वो हम थोड़ा सा एक बार रिव्यू कर लेते हैं कुछ जिलों का। जैसे अनूपपुर का हो गया कोटो कुटकी, दमोह का हो गया काबुली चना, बैतूल का होगा, बैतूल का है सागौन वृक्ष। ध्यान दीजिएगा, बैतूल का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है क्या? सागौन वृक्ष। और सिवनी जिला का है सीताफल। नेक्स्ट, फिर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट से ये प्रश्न, एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत अलीराजपुर जिले का चयन किया गया है। तो अलीराजपुर जिले का चयन जो किया गया है महुआ के लिए, ठीक है, महुआ, तो याद रखिएगा अलीराज, अलीराजपुर के लिए महुआ, महुआ का बॉटनिकल नेम है मधुका इंडिका, ठीक है। निवाड़ी जो है अदरक के लिए है, भिंड सरसों के लिए है और रीवा जो है वो सुंदरजा आम के लिए है। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। अफ्रीका महाद्वीप के किस देश से कूनो पालपुर राष्ट्रीय उद्यान में 17 सितंबर 2022 को चीते लाकर बसाए गए हैं? जी, ये प्रश्न जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये जो है न्यूज़ में काफ़ी हाईलाइट था। तो 17 सितंबर 2022 को जो चीते लाए गए थे वो नामीबिया से लाए गए थे। कहाँ से? नामीबिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की इंदौर सेंट्रल जेल के द्वारा नए एफएम रेडियो, नए एफएम और रेडियो की शुरुआत की गई है, ठीक, तो उसका नाम बताना है आपको। जी हाँ, ये है जेल वाणी, ऑप्शन नंबर बी। अग-, अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के किस या किन शहर या शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की जाएगी? तो इस प्रश्न को ध्यान से देखिए, तो ये इंदौर और भोपाल दोनों में की जाएगी। तो इसका जो सही उत्तर है इंदौर और भोपाल दोनों, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। तो थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी लेते हैं हम लोग। मध्य प्रदेश के दो प्रमुख शहर जैसे भोपाल और इंदौर में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू होगी और इसके बाद पुलिस कमिश्नर को मजिस्ट्रियल पावर दिए जाएँगे ताकि वे कानून व्यवस्था के कार्य को प्रभावी तरीके से संपादित कर सकें। इसमें पुलिस को धारा 144 लागू करने के लिए कलेक्टर के आदेश का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो अपनी सुविधा के अनुसार जो पुलिस डिपार्टमेंट है धारा 144 इंपोज कर सकती है। अगला प्रश्न, होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया है। ठीक है, तो आपको डेट बतानी है कि किस डेट को होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया है। जी हाँ, इसका जो सही उत्तर है 7 फरवरी 2022, 7 फरवरी 2022। ध्यान दीजिए, होशंगाबाद संभाग का नाम नर्मदापुरम संभाग जो है वो 2008 में ही कर दिया गया था। अगर आपसे बात की जाए कि नर्मदापुरम संभाग ये जो नाम रख दिया गया था ये 2008 में ही रख दिया गया था, ठीक है। और नर्मदापुर जो होशंगाबाद जिला है उसका नर्मदापुरम नाम रखा गया 7 फरवरी 2022 को, तो संभाग तो 2008 में ही रख दिया गया था। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन हैं? जी हाँ, लोक सेवा आयोग एमपीपीएससी की बात की जा रही है, मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की बात की जा रही है। इसके जो अध्यक्ष हैं Rajesh Lal Mehra, option number C.
ध्यान दीजिए कि इससे पहले जो है <clears throat> छः माह से कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाले राजेश लाल मेहरा को नवंबर 2021 में मध्य प्रदेश लोक सेवा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ठीक है। और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अन्य सदस्यों में कृष्णकांत शर्मा और चंद्रशेखर रैकवार हैं, ठीक है। और राजेश लाल मेहरा ने डॉक्टर भास्कर चौबे का स्थान लिया है। किसका? तो राजेश लाल मेहरा ने जिसका स्थान लिया है वो डॉक्टर भास्कर चौबे थे। तो इस समय मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो नए अध्यक्ष हैं राजेश लाल मेहरा हैं। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में देवारण्य योजना का संबंध किससे है? तो मध्य प्रदेश में जो देवारण्य योजना है उसका संबंध है औषधि और रोजगार से। ऑप्शन नंबर एक, औषधि और रोजगार। तो मध्य प्रदेश में आयुष को बढ़ावा देने और उसे रोजगार से जोड़ने के लिए सरकार ने देवारण्य योजना बनाई है और प्रदेश में देवारण्य योजना के माध्यम से आयुष औषधियों के उत्पादन एक पूरी वैल्यू चेन का विकास किया जाएगा, ठीक है। तो देवारण्य योजना का संबंध किससे है? औषधि और रोजगार से। अगला प्रश्न, 6 जुलाई 6 जुलाई 2021 को मध्य प्रदेश में किन्हें राज्यपाल नियुक्त किया गया? तो वर्तमान में जो राज्यपाल हैं वो हैं मंगू भाई पटेल। कौन? मंगू भाई पटेल। तो इनका पूरा नाम जो है मंगू भाई छगन भाई पटेल हैं, ठीक। और वर्तमान में ये मध्य प्रदेश के उन्नीसवें, कौन? उन्नीसवें जो है राज्यपाल हैं। तो उन्नीसवें नंबर के ये राज्यपाल हैं मध्य प्रदेश के। और यह वर्ष 2014 में गुजरात विधानसभा के कार्यकारी उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं, ठीक है। और इनका जो निर्वाचन क्षेत्र है गुजरात का नवसारी जिला है। नवसारी जिला वही है जहां से दांडी है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश वन मंत्रालय किसके अधीन है? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश में वन मंत्री इस समय कौन है। जी हाँ, ये हैं श्री विजय शाह। कौन? Shri Vijay Shah, option number D. Madhya Pradesh खेल एवं युवा कल्याण मंत्री का नाम बताना है आपको। तो मध्य प्रदेश के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री का नाम है Shrimati Yashodhara Raje Scindia, option number C, Shrimati Yashodhara Raje Scindia. Next, Madhya Pradesh पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय किसके अधीन है? तो पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय जो है वो सुश्री उषा ठाकुर जी के अंतर्गत में है। सूरजपुर मध्यम सिंचाई परियोजना किस जिले में शुरू की जाना प्रस्तावित है? तो ये प्रस्तावित है सागर से। तो सागर जिले से जो है सूरजपुर मध्यम सिंचाई परियोजना की शुरुआत की जाएगी। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में 5G इंटरनेट की शुरुआत कहाँ से की गई? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश में 5G इंटरनेट की शुरुआत कहाँ से की गई है? तो ये किया गया है उज्जैन महाकाल लोक से, ठीक है। तो उज्जैन, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट, राशन आपके ग्राम योजना का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? तो राशन आपके ग्राम योजना का प्रारंभ, आपको डेट बतानी है, तो ये है डेट 15 नवंबर 2021, ऑप्शन नंबर एक। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं हम लोग। तो जनजातीय गौरव दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है 15 नवंबर 2021 को इस योजना को प्रारंभ किया गया और इस योजना के तहत आदिवासी क्षेत्रों में जहां राशन वितरण मूल्य की दुकान नहीं है उन क्षेत्रों में राशन घर घर पहुंचाया जाएगा। ठीक है, ये काफी महत्वपूर्ण योजना है, इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, किस भारतीय राज्य ने अभी हाल ही में विश्व पेंगोलिन दिवस, ध्यान दीजिए विश्व पेंगोलिन दिवस पर भारतीय पेंगोलिन को रेडियो टैग्ड किया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो है 2021, 2021 के एमपीपीएससी प्रीलिम्स में पूछा भी गया है। ठीक है, तो पहली बार मध्य प्रदेश में हुई पेंगोलिन की रेडियो टैगिंग और इसमें जो राज्य है वो मध्य प्रदेश। ठीक है, थोड़ा इसके बारे में जानते हैं। मध्य प्रदेश ने अति लुप्त प्राय प्रजाति में शामिल भारतीय पेंगोलिन के संरक्षण के लिए विशेष पहल की है और वन विभाग और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रस्ट ने भारतीय पेंगोलिन की पारिस्थितिकी को समझने और उसके प्रभावी संरक्षण के लिए संयुक्त परियोजना की शुरू की है। ओके, नेक्स्ट, दीदी वाहन सेवा किस राज्य ने शुरू की है? ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि दीदी वाहन सेवा किस राज्य ने शुरू की है, तो ये है मध्य प्रदेश। तो ये है क्या? दीदी वाहन सेवा ग्रामीण महिलाओं के प्रसव को सुरक्षित करने के लिए की गई है। नेक्स्ट, धर्म परिवर्तन के खिलाफ किस राज्य ने धार्मिक स्वतंत्रता बिल 2020 को मंजूरी दी है? जी हाँ, इसका भी सही उत्तर है option number B, Madhya Pradesh. Next, Madhya Pradesh सरकार ने शहीद सम्मान दिवस मनाने की घोषणा की है। तो शहीद सम्मान दिवस जो है वो कब मनाने की घोषणा की है? तो ये है 14 अगस्त। 14 अगस्त को के दिन को शहीद सम्मान दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ये डेट आपको याद रखना है। नेक्स्ट, 15 नवंबर 2022 जनजाति गौरव दिवस के अवसर पर पेसा अधिनियम, ठीक है, यहाँ पे बात की जा रही है पेसा की। तो पेसा का फुल फॉर्म होता है panchayat extension in schedule area. तो पेसा अधिनियम के अंतर्गत ग्राम सभा को कौन से अधिकार दिए गए हैं? तो इसमें जो ग्राम सभा को जो अधिकार दिए गए हैं उनके बारे में आप हम जिक्र करते हैं। जमीन पर अधिकार की बात की गई है, जल पर अधिकार की बात की गई है और जंगल पर अधिकार की बात की गई है। इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी।
उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? 2022 द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? जी हाँ, ये हैं सुश्री सुमा शिरूर। सुश्री सुमा शिरूर को जो है द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 दिया गया है। ठीक, आ, इनका संबंध जो है वो शूटिंग से है। तो मध्य प्रदेश शूटिंग अकादमी की कोच सुश्री सुमा शिरूर को द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट, हाल ही में भोपाल के सोमदत्त शास्त्री का निधन हो गया। इनका संबंध जो है किस क्षेत्र से था? तो ये एक पत्रकार थे, पत्रकारिता जर्नलिज्म से इनका संबंध था। राष्ट्रपति श्री कोविंद द्वारा 2020 के लिए मध्य प्रदेश से कथक नृत्य एवं कोरियोग्राफी एवं कोरियोग्राफी के लिए श्री पुरुषोत्तम दाधीच को किस सम्मान से सम्मानित किया गया? तो इनको सम्मानित किया गया था पद्म श्री से, option number C. Next, Madhya Pradesh का पहला फ्लावर बैंक कहाँ खोला गया है? तो मध्य प्रदेश का पहला फ्लावर बैंक खोला गया है भोपाल में। कहाँ? Bhopal, option number B. Madhya Pradesh का पहला स्कूबा डाइविंग स्कूल कहाँ खोला जाएगा? ठीक, तो ये खोला जा रहा है option number C, Omkareshwar. Next, देश का कौन सा राज्य उलगुलान एक क्रांति फीचर फिल्म का डिजिटल रिलीज करने वाला पहला राज्य पहला राज्य बन गया है? जी हाँ, ये है Madhya Pradesh. Air quality index की सूची में मध्य प्रदेश का सबसे कम प्रदूषित शहर कौन सा है? आपको बताना है सबसे कम प्रदूषित शहर का नाम। ये है Sagar, option number A. Next, हाल ही में डॉक्टर हरिसिंह गौर केंद्रीय विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रखिए इसको, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रखना है इसको। ठीक, तो ये हैं professor Nilima Gupta, option number C. Madhya Pradesh का पहला थैला एटीएम किस शहर में लगाया गया है? तो पहला थैला एटीएम जो है इंदौर में लगाया गया है, option number C. Next, Norway देश द्वारा पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डाटा सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा अष्टा सीहोर में, Ashta Sehore, option number A. पोषण वाटिका का नाम बदल कर क्या रखा गया है? तो पोषण वाटिका का नाम बदल कर रखा गया माँ की बगिया। नेक्स्ट, स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 किसे प्रदान किया गया है? फिर से इस प्रश्न को देखिए, प्रश्न क्या है? प्रश्न यह है कि स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 जो है वो अनीता चौधरी जी को दिया गया है। अगला प्रश्न, 4 मार्च 2023 को घोषित मध्य प्रदेश का तिरपनवां जिला मऊगंज में तहसील शामिल होंगी। ठीक है, तो उसमें जो तहसील शामिल होंगी हनुमना, ये हनुमना है, हनुमना, नईगढ़ी, देवतालाब, ठीक, ये तीनों होंगी, तो उपरोक्त सभी है। तो 4 मई 2023 को मध्य प्रदेश का तिरपनवां जिला मऊगंज को घोषित किया गया और यह जिला रीवा जिला से अलग करके 15 अगस्त 2023 को अस्तित्व में आएगा। और मऊगंज में चार तहसील हैं, एक है मऊगंज, हनुमना, नईगढ़ी और देव तालाब। ठीक, अगला प्रश्न, राष्ट्रीय खाद्य उत्सव 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो शहर का नाम है भोपाल, मध्य प्रदेश की राजधानी। जनवरी 2023 में प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में किया गया? तो जनवरी 2023 में प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में किया गया है। ठीक, अगला प्रश्न, इंदौर में हुए प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 के मुख्य अतिथि कौन थे? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक चीज़ ध्यान रखिए, ये सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस था जो कि 8 से लेके 10 जनवरी 2023 को इंदौर शहर में चला था। ठीक है, और इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम भी याद रखिए, अमृत काल में भारत के विकास में विश्वसनीय साझेदार भारतवंशी। फिर से इसकी थीम को सुनिए, अमृत काल में भारत के विकास में विश्वसनीय साझेदार भारतवंशी। तो अब प्रश्न पे आते हैं, इंदौर में हुए प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 के मुख्य अतिथि के रूप में चंद्रिका प्रसाद संतोखी, मोहम्मद इरफान अली और एंथोनी अल्बीनाज, ये सब ऑप्शन है। तो इसका जो सही उत्तर है उपरोक्त दोनों, मोहम्मद इरफान अली थे और चंद्रिका प्रसाद संतोखी। थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं। ठीक, देखिए मोहम्मद इरफान अली ये गुआना के राष्ट्रपति हैं। कहाँ के राष्ट्रपति हैं? गुआना, गुयाना के ये प्रेसिडेंट हैं। और चंद्रिका प्रसाद संतोखी ये जो है सूरीनाम के राष्ट्रपति हैं। कहाँ? सूरीनाम। ठीक, तो इन दोनों जगहों का भी नाम याद रखना है। तो गुयाना के प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान अली और सूरीनाम के प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये दोनों लोग जो है इंदौर में हुए प्रवासी भारतीय प्रवासी भारतीय सम्मेलन के मुख्य अतिथि थे। अगला प्रश्न, 2 से 5 मार्च 2023 को अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, तो इसका आयोजन किया गया था भोपाल में।
तो 2 से 5 मार्च 2023 को अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन भोपाल में किया गया, ठीक है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं हम लोग। यह सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन है, ये सातवें नंबर का था, ठीक है। इसके साथ यह सम्मेलन 16 देशों के 350 विद्वान और 5 देशों के संस्कृति मंत्री भी इसमें शामिल हुए थे। अगला प्रश्न, 4 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले को बनाने की घोषणा की है? तो यह है ऑप्शन नंबर डी मऊगंज, जिसमें चार तहसीलें हैं। प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? ये प्रदान किया गया है आदित्य प्रताप सिंह चौहान को। अगला प्रश्न, ओके, आ, अब यहीं तक सारे जो प्रश्न थे करंट अफेयर के, ये वीडियो जो है आपको कैसा लगा इसके साथ में आप लोग को मैं बता दूं, यूपी पीसीएस प्री 2023 की online test series Prayagraj institute के द्वारा जो है ऑर्गेनाइज किया गया है। इसमें 15 जो है फुल लेंथ टेस्ट होंगे, जिसमें 12 टेस्ट जो होंगे वो जीएस से होगा और 3 टेस्ट सी सेट से होगा। इसकी शुरुआत जो है 15 मार्च से की जा चुकी है। इसकी फीस जो रखी गई है मात्र और मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये रखे गए हैं। और इसको देने के लिए आप द PRAYAGRAJ INSTITUTE ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए। अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए इसके बारे में तो आप दिए गए ये कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। इसके साथ हम अपने इस वीडियो को समाप्त करते हैं। यह वीडियो कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने सुझाव दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।